नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर, सभी प्यारे मित्रों का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का welcome, अभिनंदन है दोस्तों आपके अपने परिवार टीचर्स फैमिली शिक्षकों के परिवार पे Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy के प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेल्व की बात करेंगे। तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहने वाले हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग दोस्तों। और कल का जो प्रैक्टिस सेट इलेवन था उसका मॉक क्वेश्चन पहले आइए दोस्तों देख लेते हैं। कल का मॉक क्वेश्चन था, जितने मेरे प्यारे भाई बहन शिक्षा बंधु कमेंट किए थे मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए थे। पहला है कि सभी विकास एक क्रम का पालन करते हैं, विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण हैं, सभी विकास परिपक्वन तथा अनुभव की अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं, या सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे मित्र सभी जानते हैं कि आप आ, अगर हम अगर एक दूसरे के साथ सोचें या सभी बच्चे आप आपके अपनी कक्षा के सभी बच्चे क्लास के अगर उनकी जो सभी की विकास और अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ेंगे तो सभी तो नब्बे नाइन्टी परसेंट सभी लोग ला लें। ऐसा क्यों नहीं होता है दोस्तों? क्योंकि हर व्यक्ति, हर एक बालक बालिका के विकास और अधिगम की गति जो होती है वह गति में विभिन्नता पाई जाती है। ठीक है, गति उनकी क्या होती है, डिफरेंट होती है, इसलिए समान गति से आगे बढ़ते हैं, ये आपका कथन गलत हो जाएगा। तो according to question right option number D हो जाएगा। अब दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आज के सेशन का, आज के प्रैक्टिस सेट का। सभी प्यारे में सहयोग करेंगे, फीडबैक करेंगे अपना अपना कमेंट के माध्यम से दोस्तों। अगला प्रश्न, पहला प्रश्न, स्मृति का एबिंगहास के साथ वही संबंध है जो बुद्धि परीक्षण का स्टर्न से है, थॉर्नडाइक से है, बिने से है या गिलफोर्ड से है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, जायसवाल सर सभी का अभिनंदन करते हैं दोस्तों। जी हाँ, स्मृति एबिंगहास के साथ वही संबंध है जो बुद्धि परीक्षण का दोस्तों किसके साथ है, बिने के साथ है। C option is the right answer हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन, दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि निम्न सिद्धांतों में कौन से बच्चे के बौद्धिक विकास के चार चरण संवेदी चालक, पूर्व परिचालन, सुदृढ़ परिचालन एवं औपचारिक परिचालन को चिन्हित करता है। तो जब भी ये बात किया जाए, चार चरण की बात किया जाए, जब भी आपके संवेदी, पूर्व, सुदृढ़ और औपचारिक की बात की जाती है तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? एक्शन को मनोसामाजिक विकास का विकास जो है सिद्ध, सिद्ध, विकास का सिद्धांत चिन्हित करता है, यह फ्रायड का मानसिक यौन का विकास का सिद्धांत चिन्हित करता है, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास चिन्हित करता है, या आपके कोहलबर्ग का नैतिक विकास सिद्धांत चिन्हित करता है। आपका कमेंट, आपका फीडबैक सर्वमान्य है दोस्तों। तो मैं हमेशा कहता हूँ और हमेशा से बताते चला आ रहा हूँ दोस्तों, एक चीज़ आपको प्रोग्रेस करना है। हम यह जानते हैं जीन पियाजे जी की चार अवस्थाएं, वह है संवेदी, पूर्व संक्रियात्मक, पूर्व क्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ चुकी है। तो एक ही नाम आता है हमारे जुबान पर, हमारे मुख पर, कि जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास से यह क्या चिन्हित करता है। यह क्या चिन्हित करता है? ये चारों चीज़ें जीन पियाजे जी के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत को चिन्हित करते हैं। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत कहा जाता है। जी हाँ, अधिगम अंतरण की बात कर रहे हैं। थॉर्नडाइक सिद्धांत समानता सिद्धांत कहलाता है, अनुरूप तत्वों का सिद्धांत कहलाता है, औपचारिक नियमों का सिद्धांत कहलाता है, या इनमें से कोई नहीं। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत कहलाता है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत कहलाता है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो वह कहलाता है दोस्तों अनुरूप तत्वों का सिद्धांत। जी हाँ, अधिगम अंतरण थॉर्नडाइक का जो सिद्धांत है वह अनुरूप तत्वों का सिद्धांत कहलाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी को प्यारे मित्रों को पता है आईक्यू लेवल की बात करेंगे, बुद्धि लब्ध से एक प्रश्न जरूर आता है दोस्तों। 140 से अधिक बुद्धि लब्ध वाले बच्चों को किस श्रेणी में रखेंगे? जिन बच्चों के आईक्यू लेवल जो है 140 प्लस है, 140 से अधिक आईक्यू है उनका बुद्धि लब्धि है, तो उन बच्चों को मूर्ख में रखेंगे, मंद बुद्धि के श्रेणी में, समान में या प्रतिभाशाली में रखेंगे। मेरे सभी प्यारे मित्र जानते हैं जब भी 140 प्लस बुद्धिलब्ध की बात होती है तो एक ही जुबान पर आता है, वह आता है प्रतिभाशाली की बात करेंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। सभी प्यारे मित्र यहाँ पर फीडबैक करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखें, जी हाँ, टर्मन नामक मनोवैज्ञानिक ने बुद्धि के आपका वर्गीकरण किया है। बुद्धिलब्ध के प्रकार उन्होंने बताया किसके अनुसार है, टर्मन के अनुसार है। सभी लोग नोट कर लेंगे। 140 से उससे अधिक जो बुद्धिलब्ध होती है वह प्रतिभाशाली या जीनियस कहलाते हैं। 120 से 140 अतिश्रेष्ठ यानी कि वेरी सुपीरियर कहलाते हैं। और 110 से 120 आईक्यू बुद्धिलब्ध जिनकी होती है वह श्रेष्ठ बुद्धि में आते हैं आपके, यानी कि केवल सुपीरियर ही कहलाते हैं। और अगर हम बात करें 90 से 110 बुद्धिलब्ध आईक्यू वाले बच्चों में समान बुद्धि यानी जिसे हम एवरेज बोलते हैं, 80 से 90 बुद्धिलब्ध को मंद बुद्धि, ठीक है, डुल माइंड बोलते हैं, और 70 से 80 वाले क्षीण बुद्धि बोलते हैं। सभी लोग जानते हैं। ये आपको नोट कर लेना, यहाँ से एक नंबर का एक क्वेश्चन आपका कंफर्म हो जाएगा, चाहे तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलो दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। I hope सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, दिल से thanks है सभी प्यारे मित्रों का। अगला प्रश्न है दोस्तों, कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उन्हें परस्परता कहते हैं, रचनात्मक कहते हैं, गतिशीलता कहते हैं या संगति कहते हैं। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे।
कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उसे ही दोस्तों आपकी गतिशीलता कहते हैं। कर्ट लेविन के अनुसार जो आपके समूह है उसमें जो परिवर्तन आ जाए उसी को ही गतिशीलता कहते हैं। According to questions right option number C हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जी हाँ दोस्तों सिलेक्शन, जी हाँ सिलेक्शन वाला प्रश्न है, संभावित प्रश्न है कि मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम होता है, तनाव होता है, पिछड़ापन होता है, डिसलेक्सिया होता है, या इनमें से कोई नहीं। आप सभी का प्यारे मित्रों का कमेंट फीडबैक लाजवाब है, उम्दा है दोस्तों। मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम क्या कहलाता है? डिसलेक्सिया। जी हाँ, जो डिसलेक्सिया है यह मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम कहलाता है। तो राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि सभी प्यारे मित्र जानते हैं कि डिसलेक्सिया में, डिसलेक्सिया मूल में न्यूरोबायोलॉजिकल है, जिसका अर्थ होता है कि समस्या स्थित है और मस्तिष्क में शारीरिक रूप से है। मानव मस्तिष्क एक जटिल अंग है जिसमें कई अलग-अलग कार्य संरचनाएं होती हैं और यह शरीर को नियंत्रित करता है और जानकारी प्राप्त करता है और विश्लेषण करता है और संग्रहित भी करता है। दोस्तों अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, अध्यापन के समय अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, तो अध्यापन के समय जो है आप लोग जो है किसका सर्वाधिक ध्यान रखेंगे जब आप अध्यापन कर रहे होंगे? सभी अध्यापक अध्यापिकाएं, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, शिक्षक बंधु, आप अध्यापन के समय किसका सर्वाधिक ध्यान रखेंगे? विषय वस्तु का, व्यक्तित्व विभिन्नता का, या विद्यार्थियों की आयु का, या विद्यार्थियों की पारिवारिक पृष्ठभूमि का। आपका कमेंट आपका लाजवाब दोस्तों बेहतरीन है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों का फीडबैक करने के लिए। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों व्यक्तित्व भिन्नता कहलाएगी। अध्यापन के समय आपको यह भी देखना है कि बच्चे सभी समा क्या है, बच्चे सभी प्रकार के होते हैं, ठीक है, हर एक लेवल के बच्चे होते हैं, हर एक आईक्यू लेवल के होते हैं, सभी को आपको क्या है जो एक अध्यापन के समय आपको जो व्यक्तित्व में भिन्नता होती है, बच्चों में भिन्नता होती है, उनको भी ध्यान रखना है। तो सभी के अकॉर्डिंग आपको ऐसा अध्यापन करना है जो सभी बच्चे अच्छे तरीके से समझ पाएँ। अगला प्रश्न है दोस्तों, उपलब्धि अभिप्रेरणा क्या होती है? उपलब्धि अभिप्रेरणा की बात कर रहे हैं, सफलता व असफलता को समान रूप से स्वीकारने की तत्परता, बिना विचारे जल्दबाजी से कार्य करने की प्रवृत्ति, या चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति, या असफलता से बचने की प्रवृत्ति। आपका कमेंट फीडबैक दोस्तों लाजवाब है। तो उपलब्धि अभिप्रेरणा क्या हो जाएगी? तो उपलब्धि अभिप्रेरणा यह होती है कि चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति। मोटिवेशन, अभिप्रेरणा मतलब होता है मोटिवेशन। आपने कितना मोटिवेशन, आपने सहन शक्ति कितनी आपके पास उपलब्ध की है, यह सूचित करता है कि चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति पर।
जितना अधिक चुनौतीपूर्ण कार्य होगा आप लोग डटे रहेंगे, उतनी ही अभिप्रेरणा आपकी उपलब्धि कहलाती है। तो according to questions right option number C हो जाएगा। जिन्होंने सी ऑप्शन क्लिक किया है बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी प्यारे मित्र अंत में कमेंट भी बताना है कि इस सेशन में, इस प्रैक्टिस सेट में आउट ऑफ थर्टी में से आपका स्कोर क्या है। दोस्तों मानव विकास है, मानव विकास मात्रात्मक होता है, गुणात्मक होता है, यह एक निश्चित सीमा तक मापा नहीं जा सकता, या एक व दो दोनों सही हो जाएंगे। तो मानव विकास की हम बात करते हैं। मानव विकास दोस्तों मात्रात्मक रूप में भी होता है और आपके गुणात्मक रूप में, अर्थात दोनों हो जाएंगे, अर्थात डी ऑप्शन एक व दो दोनों सही हो जाएंगे, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य क्या कहलाता है? तो मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य बालक के मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करना, कुसमायोजन का निराकरण करना, एक और दो दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का जो प्रमुख उद्देश्य कहलाता है वह आपका बालक के मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करना भी कहलाता है और कुसमायोजन का निराकरण करना भी कहलाता है। राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही हो जाएंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए आवश्यक है। जो बच्चे होते हैं उनको दबाव कम करना, क्योंकि एग्जाम का प्रेशर सभी लोग जानते हैं, दबाव में बच्चे आ जाते हैं, तो उन बच्चों को परीक्षा के समय दबाव को कम, कम करना और परीक्षाओं में सफलता की आवश्यक है। कम अवधि की परीक्षाओं में अंतरण, विद्यालय शिक्षा के विभिन्न चरणों में परीक्षाओं का आयोजन, वार्षिक एवं अर्धवार्षिक परीक्षाएं या विभिन्न प्रवेश परीक्षाओं के लिए विभिन्न एजेंसियों की स्थापना। तो दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए जो आवश्यक होता है दोस्तों वह यही होता है कि कम अवधि की परीक्षाओं में अंतरण होना चाहिए। बच्चे अगर साल में एक बार आप एग्जाम लेंगे तो बच्चे प्रेशर करेंगे, अगर आप महीने दो महीने में एग्जाम लेते जाएंगे, तीन महीने, तो क्या होता है बच्चे में जो प्रेशर का होता है वह एडजस्ट करते जाते हैं, जो डर होता है एग्जाम का वह आपका कम हो जाता है, इसलिए कम अवधि की परीक्षाओं में अंतरण कहला जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण है। जी हाँ, सबसे अधिक गहन और जो जटिल समाजीकरण होता है वह पूर्व बाल्यावस्था के दौरान होता है, प्रौढ़ावस्था के दौरान होता है, व्यक्ति के पूरे जीवन में होता है या किशोरावस्था के दौरान होता है। तो सबसे अधिक गहन और जटिल जो समाजीकरण होता है सभी प्यारे मित्र जानते हैं वह किशोरावस्था के दौरान होता है, अर्थात बारह से अठारह वर्ष का जो स्टेज होता है, अवस्था होती है। तो राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था यानी जन्म से लगभग दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। यानी कि हम बात करेंगे संवेदी गामक अवस्था की बात करेंगे, जीरो से दो वर्ष की अवस्था बात करेंगे और जीन पियाजे जी की यह पहली अवस्था है पियाजे जी के। तो पियाजे जी के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से लगभग दो वर्ष के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। बच्चा जो है अमूर्त तरीके से चिंतन द्वारा सीखता है, भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग द्वारा सीखता है, या इंद्रियों के प्रयोग द्वारा सीखता है, या निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा सीखता है। तो जीन पियाजे जी के अनुसार विकास की जो पहली अवस्था होती है संवेदी गामक अवस्था, जीरो से दो वर्ष के दौरान जो बच्चा होता है सबसे बेहतर जो सीखता है। जब हम बात करते हैं जीरो से दो वर्ष, इसका नाम ही है इंद्रिय गामक अवस्था, अर्थात इंद्रियों के प्रयोग द्वारा सीखता है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे कि रोर्शक परीक्षण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। आप सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ, रोर्शक परीक्षण के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है कि रोर्शक परीक्षण एक दोस्तों अभिकृत्यात्मक प्रकार का प्रक्षेपी परीक्षण है, या आपका रोर्शाक परीक्षण व्यक्तित्व की संपूर्ण रूप से नैदानिक जांच करता है, या आपका ऑप्शन नंबर सी होगा कि यह व्यक्तित्व के बौद्धिक तथा अबौद्धिक दोनों ही प्रकार के शील गुणों का मापन है, या इसका मूलभूत प्रयोजन व्यक्तित्व की अंतर्वस्तु जैसे प्रणोदन, आवश्यकता या आपके स्वैर कल्पना, कुंठाओं इत्यादि को उजागर करना है। तो दोस्तों रोर्शक परीक्षण के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह दोस्तों आपका कथन गलत है कि रोर्शक परीक्षण व्यक्तित्व की संपूर्ण रूप से नैदानिक जांच करता है। तो रोर्शक परीक्षण है व्यक्ति की जो है संपूर्ण रूप से नैदानिक जांच नहीं करता है, लेकिन यहाँ पर दिया गया है इसलिए आपका नकारात्मक निगेटिव ऑप्शन हो जाएगा। तो according to questions right option number B हो जाएगा कि यह सत्य नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों आपके स्क्रीन पर, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। इसके बाद पंद्रह क्वेश्चन और कंप्लीट करेंगे और अंतिम प्रश्न मॉक क्वेश्चन होता है, सभी प्यारे मित्र जानते हैं, समझते हैं। जी हाँ, प्रश्न है दोस्तों, कार्ल रोजर्स के अनुसार कुसमायोजन का आधार वैषम्य क्या है? जी हाँ, कार्ल रोजर्स के अनुसार कुसमायोजन का आधार वैषम्य क्या कहलाएगा? इदम तथा पराहम के मध्य कहलाएगा, वास्तविक स्व तथा आदर्श स्व के मध्य कहलाएगा, या स्व तथा वातावरण के मध्य कहलाएगा, या चेतन तथा चेतन के मध्य कहलाएगा। तो कार्ल रोजर्स के अनुसार कुसमायोजन का जो आधार कहलाता है वह वैषम्य दोस्तों क्या कहला जाएगा? आप सभी लोग जानते हैं, आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं कि वह कहला जाएगा वास्तविक स्व तथा आदर्श स्व के मध्य। जी हाँ, कार्ल रोजर्स के अनुसार कुसमायोजन का जो आधार वैषम्य कहलाता है वह वास्तविक स्व तथा आदर्श स्व के मध्य कहलाता है। और जो यह सेशन, यह क्लास है आपके चाइल्ड डेवलपमेंट pedagogy, फिजिकोलॉजी, मनोविज्ञान सबका कंबाइंड है, क्योंकि हमें आउट ऑफ थर्टी में से थर्टी का जो सपना है, जो ड्रीम्स है, जो सिलेक्शन का रास्ता है, वह यहीं से निकलेगा, क्योंकि सिलेक्शन दोस्तों श्योर।
सर्वोपरि है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, व्यक्तित्व के प्रारूप सिद्धांतों की सबसे पृथककारी विशिष्ट क्या होती है? जो व्यक्तित्व के प्रारूप सिद्धांतों की सबसे पृथककारी विशिष्ट आपके शरीर विन्यास तथा स्वभाव में संबंध होता है, शरीर विन्यासों का वर्गीकरण होता है, यह प्रारूपी अभिलक्षण कहलाएगा या मन शारीरिक उपागम कहलाएगा। तो व्यक्तित्व के प्रारूप सिद्धांतों की सबसे जो पृथककारी विशिष्ट हो जाएगी वह दोस्तों शरीर विन्यासों का वर्गीकरण कहलाएगा। व्यक्तित्व के प्रारूपों सिद्धांतों की सबसे पृथककारी जो विशिष्ट है वह शरीर विन्यासों का वर्गीकरण कहला जाएगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? कि बालकों को धीमी गति से सीखने वाले एवं प्रतिभाशाली बालकों के रूप में लेबल करना, या जिन बालकों को उपचारात्मक शिक्षा की आवश्यकता है उनकी पहचान करना, या अधिगम की कठिनाइयों व समस्याओं वाले क्षेत्रों का पता लगाना, या उत्पादन जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक तैयार कर पाई है का पुष्टि पोषण प्रदान करना। तो मूल्यांकन का उद्देश्य क्या हो जाएगा? तो मूल्यांकन का उद्देश्य कहलाता है दोस्तों कि उत्पादन जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक तैयार कर पाई है, यह का क्या है, पुष्टि पोषण करना। मूल्यांकन मतलब क्या हो, जो उत्पादन है, जो आप उत्पाद करते हैं, जो आप पढ़ाते हैं, तो जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक आपने तैयार कर पाई है उत्पादन में का पुष्टि पोषण प्रदान करना ही आपका क्या कहलाता है, मूल्यांकन का उद्देश्य हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, जिनका सपना अध्यापक अध्यापिका बनना, हर एक भाई बहन हर एक गृहिणी जिनका सपना है, ड्रीम्स है गवर्नमेंट टीचर की जॉब पाना। दोस्तों किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? जो बच्चे किशोरावस्था में यानी 12 से लेकर 18 वर्ष तक की एज या स्टेज में होते हैं अवस्था में, दोस्तों किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करना, अपने साथियों से समायोजन करना, या अपने माता-पिता से समायोजन करना, या पढ़ाई संबंधी समायोजन करना। तो किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करने की यह क्या है, समस्या का सामना करना पड़ता है। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, परीक्षा में विद्यार्थियों से किस प्रकार के प्रश्न पूछने चाहिए? जो परीक्षा होती है उस पर विद्यार्थियों से किस प्रकार के प्रश्न पूछेंगे? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आप शिक्षक बनेंगे, टीचर्स बनेंगे, आपकी नियुक्ति होगी, आप कक्षा में पढ़ाने जाएंगे, एग्जाम्स लेंगे, परीक्षा लेंगे, तो उस परीक्षा में विद्यार्थियों के किस प्रकार के प्रश्न आप लोग पूछने चाहिए आपको? स्मृति एवं समझ पर आधारित प्रश्न, वस्तुनिष्ठ एवं विषयगत, या समझ एवं अनुप्रयोग आधारित, या केवल वस्तुनिष्ठ ही प्रश्न पूछेंगे। तो आप शिक्षक होने के नाते बच्चों से एग्जाम में, परीक्षा में कई किस प्रकार के प्रश्न आपको पूछेंगे या किस प्रकार के प्रश्न पूछने चाहिए? तो समझ एवं अनुप्रयोग आधारित पर प्रश्न पूछना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसके बाद टेन क्वेश्चन का और कंप्लीट करेंगे।
प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? जो प्राथमिक विद्यालय के बालक होते हैं दोस्तों, इनमें से बताइए किसे आप बेहतर मानते हैं? वीडियो अनु अनुरूपणा को मानते हैं, प्रदर्शन को मानते हैं, या स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव को मानेंगे, या उपरोक्त सभी को मानेंगे? तो हम प्राथमिक यानी प्राइमरी लेवल की बात कर रहे हैं, तो प्राइमरी लेवल में यानी प्राथमिक विद्यालय के बालकों के लिए दोस्तों इनमें से किसे बेहतर मानेंगे? तो जो स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव होता है, जो बच्चा ए बी सी डी लिखता है, काखा गाखा लिखता है, जब बच्चा स्वयं लिखता है तो उसके पास अनुभव आता है, प्रैक्टिस करता है, तो स्वयं के द्वारा जो किया गया अनुभव होता है दोस्तों वह प्राथमिक विद्यालय के लिए बालकों के लिए सबसे बेहतर माना जाता है। तो according to question right option number C हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए। जो हस्तशिल्प की शिक्षा है वह मंदबुद्धि बालकों को दी जानी चाहिए, पिछड़े बालकों को दी जानी चाहिए, सामान्य बालकों को दी जानी चाहिए, या प्रखर बुद्धि बालकों को दी जानी चाहिए। तो हस्त तो दोस्तों यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? सभी प्यारे मित्र जानते हैं, समझते हैं कि क्या हो जाएगा, हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए दोस्तों, मंद बुद्धि बालक को दी जानी चाहिए। अब आप बोलेंगे बालक मंद बुद्धि है तो इसको हस्त हस्तशिल्प की शिक्षा कैसे दी जाएगी? तो दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं हस्तशिल्प की शिक्षा यानी कि अगर हम बात करें कि ट्रेनिंग इन हैंडीक्राफ्ट्स यानी पिछड़े बालकों में तर्क तथा चिंतन शक्ति का अभाव होता है, अतः उनके लिए मूर्त विषयों के रूप में हस्तशिल्पों की शिक्षा का प्रबंधन किया जाना चाहिए। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मंदबुद्धि बालक की बात करेंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? जो व्यक्ति होते हैं उनमें एक दूसरे में भिन्नता क्यों होती है? अब हम और आप हैं, हम आप देखेंगे एक ही फैमिली, एक ही परिवार, एक ही समाज से फिर, फिर भी हमारे व्यक्तियों में आपकी जो भिन्नता पाई जाती है, इसका कारण क्या है, रीजन क्या है? वातावरण के प्रभाव से, जन्मजात विशेषताओं के कारण से, वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण, या प्रत्येक व्यक्ति को उसके माता-पिता से जीनों का भिन्न समुच्चय प्राप्त होने का कारण। बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इजी भी क्वेश्चन है। जितना अच्छा आप समझेंगे, जितना प्रैक्टिस करेंगे और जितना अच्छा इस परिवार से जुड़े रहेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, वह क्योंकि ये टीचर्स फैमिली है दोस्तों, शिक्षकों का परिवार है। तो व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? क्योंकि दोस्तों वंशानुक्रम और वातावरण के बीच क्या है, अन्योन्य क्रिया के कारण हमारे और आप में क्या है, आपकी भिन्नता पाई जाती है, व्यक्तियों में भिन्नता होती है। तो according to questions right option number C हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम पर जरूर जुड़ें सभी प्यारे मित्र, नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम में सर्च करें Jaiswal coaching centre, आपको हमारा जो आइकन है, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ लिंक भी दे दिया गया दोस्तों, आपके डिस्क्रिप्शन में चेक करेंगे नीचे जाके। और आपको दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं और जायसवाल सर यानी अपने परिवार teachers family Jaiswal coaching centre को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर जाके फॉलो करें। लिंक भी दिया गया है, आप इंस्टाग्राम पर सर्च कर सकते हैं जायसवाल सर, या आप Jaiswal Coaching Center को सर्च कर सकते हैं। और वहाँ पे जायसवाल सर से डायरेक्टली मैसेज चैट द्वारा भी जो भी आपके क्वेश्चन हो आप डायरेक्टली हमें, ठीक है, बात कर सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उसके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है वह कहलाता है। व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उसके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है वह व्यक्तित्व कहलाता है, समायोजन कहलाता है, संवेदना कहलाता है या चरित्र कहलाता है। तो व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उसके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है दोस्तों, वह हमारा क्या कहलाता है, व्यक्तित्व कहलाता है। ये ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, मानव व्यक्ति परिणाम है। जी हाँ, जो मानव व्यक्ति परिणाम है केवल अनुवांशिकता का परिणाम है, पालन पोषण और शिक्षा का परिणाम है, या अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का, या केवल वातावरण का। तो मानव व्यक्ति परिणाम है, किसका परिणाम है, सभी लोग कमेंट करेंगे। तो मानव व्यक्ति परिणाम है दोस्तों किसका है, यह अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। बहुत बार टीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है, संभावित प्रश्न है कि मानव व्यक्ति का परिणाम क्या है, तो अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का जो मानव व्यक्ति का परिणाम कहलाता है। अगला प्रश्न, इसके बाद पाँच क्वेश्चन और कंप्लीट करेंगे। दोस्तों निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक स्तर पर शिक्षक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण माना जाना चाहिए? जी हाँ, किसे जो है प्राथमिक स्तर यानी प्राइमरी लेवल पर शिक्षक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण माना जाना चाहिए? पढ़ाने की इच्छा, धैर्य और दृढ़ता होगा, या दंडित करने की हानि रहित विधियों का ज्ञान, या अत्यधिक मानकीकृत भाषा में पढ़ाने की दक्षता। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, तो ये बताइए प्यारे मित्रों कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण माना जाना चाहिए। यानी आप लोगों को जब प्राइमरी लेवल पर पढ़ाएंगे तो आपका जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण क्या होगा, या आपका सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण क्या माना जाना चाहिए, आप स्वयं रखकर सोचिए, आप आंसर करेक्ट करेंगे। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, धैर्य और दृढ़ता होनी चाहिए, क्योंकि बच्चा को आप बार बार पढ़ाते हैं, एप्पल माने ए होता है, ठीक है, बॉल माने बी फॉर बॉल होता है, लेकिन बच्चा गलती करता, आपको धैर्य रखना है, बच्चे को वही चीज़ पढ़ाते जाना पढ़ाते जाना है, धैर्य और दृढ़ता करेंगे, अगर ये चीज़ गुण है तो आप सफल हो जाएंगे। जी हाँ, बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि बच्चे की जिज्ञासा जो है शांत करनी चाहिए। बच्चे बहुत ही क्रिएटिविटी होते हैं, ठीक है, सभी लोग जानते हैं, बार बार प्रश्न करते हैं, तो बच्चे की जिज्ञासा शांत करना अवश्य है। लेकिन बच्चा, क्योंकि जिज्ञासा अगर बच्चे की शांत नहीं रहेगी तो फिर बहुत ही आप लोग समझ सकते हैं कि बच्चा फिर कैसे हरकत करता है। तो बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी है चाहिए जब शिक्षक फुर्सत में हो, यानी आप लोग फुर्सत में हो, या कि फिर आपका जो बालक विद्यार्थी है वो फुर्सत में हो, या फिर कुछ समय के पश्चात कर सकते हैं, या तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई हो। तो दोस्तों अच्छा और pedagogy शिक्षा शास्त्र यह कहता है कि बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए तत्काल, जब वह विद्यार्थी जिज्ञासा की गई हो तभी उसका समाधान कर दीजिए। जी हाँ, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चे में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग कहलाएगा। उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना, शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना, उनका मूल शिक्षा पर मूल्यांकन करना, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या होगा? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग जो कहलाता है वह शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना, यानी कि आप लोग का जो है आदर्श रूप में जब व्यवहार करते हैं तो बच्चों में नैतिकता की स्थापना का सर्वोत्तम मार्ग यही है कि प-, सर्वप्रथम अध्यापक अध्यापिका शिक्षक शिक्षिका आदर्श रूप में व्यवहार करें। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। सभी मित्रों को दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न है कि, कि विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में निम्न में से क्या शामिल है? विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तन में रूप शामिल है, दर शामिल है, अनुक्रम शामिल है, या उपरोक्त सभी शामिल है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? विकास के परिप्रेक्ष्य के समय दोस्तों रूप, दर, अनुक्रम यानी कि ये तीनों शामिल है, तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। जी हाँ, शिक्षक जो है, शिक्षकों को ज्ञान होना चाहिए। किसका ज्ञान होना चाहिए दोस्तों? अध्यापन विषय का ज्ञान होना चाहिए, बाल मनोविज्ञान का, या शिक्षा संहिता का, या दोस्तों अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आप ये बताइए आप लोगों का जो है ज्ञान होना चाहिए, किसका ज्ञान होना चाहिए? तो आपका दोस्तों अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। जी हाँ, राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों मॉक क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर क्या दिया गया है। मॉक क्वेश्चन कह रहा है कि एक बच्चे की बुद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी होती है? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, एक बच्चे की बुद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी होगी? मनोविश्लेषण विधि, तुलनात्मक विधि, विकासी विधि या सांख्यिकी विधि? सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। तो बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की जो सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी मानी जाती है, आप सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे और इस मॉक क्वेश्चन का आंसर जो है next session next practice set में आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों आउट ऑफ थर्टी में से आपका स्कोर क्या है? थर्टी है, ट्वेंटी प्लस है, कितना है? सभी लोग कमेंट करें। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। और चैनल को विजिट कीजिए, प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सारी क्लासेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं। और हर एक दोस्तों प्रैक्टिस सेट अटेंड करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर सारा कंक्लूजन किया गया है, क्योंकि हमारी तैयारी थर्टी ऑफ थर्टी में चल रही है। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। धन्यवाद सभी।